हलो फ्रेंट्स वेलकों इन मैं यूड़ूब चैनल नॉलेज पॉइंट दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कानपूर घटना के मुख्या रूपी विकास दुबे के गृपतारी के बारे में विकास दुबे दर्षन की लिए बियाईबी पास के लिए जब दुकानदार से पूछता है तो दुकानदार को उस पर संदेह होता है और वो मंदिर के सुरख्शा कर्मी विकास दुबे को घेरले दे हैं और पास के पुलिस्टेशन को खवर करते हैं मौके बारदाद पर पुलिस पहुंच कर विकास दुवे को हिरस्त में लेती है और उसे एक अन्नून लोकेशन पर पुछताच के लिए ले जाती है यह वही विकास दुवे हैं जिसके उपर कांधपुर की एक जिले में 60 से भी जादा मामले दर्ज हैं जिनमें से जादा तर मामले हंत्या के और हंत्या के प्रयास के उपर दर्ज हैं तो फ्रेंट हितना कुक्या आरोपी मद्रदेश के पुलिस द्वारा पकड़ाये गया जिस पर मद्रदेश के मुकमंत्री और ग्रह मंत्री नरत्रम मुश्रजी ने पुलिस को बधाई दिये और कड़ी कारवाही करने के लिए अदेश दिये हैं पुलिस वालों को खुली छूट दिये है कि वो कड़ी से कड़ी कारवाही करें और इस घटना में जो जो सामिलो सब की चांच की जाए चाहे वो खाकी वाला हो या खादी वाला हो पूरी जांच की जाए और उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए तो विकास दुबे काफी साते वर्द मास है और इसकी पहुंच काफी उपर तक है तभी तो घटना के इतने दिन बाद भी इसे पुलिस नहीं पकड़ पाई थी लेकिन एक दुकानदार की समझदारी की वज़ सरकार की उपर उनने छोड़ दोस्तों ये वीडियो को कैसा लगा और आपकी राजम विकास दुबो को सजा मिलनी चाहिए और जो जो इनके साथ मिले हैं उन सभी को भी सजा होनी चाहिए या नहीं होना चाहिए इस पर आपकी क्या राए है कमेंट वॉक्स में कमेंट करके बताएं इस केस से रिलेटेड सभी इंपोर्टेंट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस कर लें जिसके ऐसे इंपोर्टेंट यूस्फूल नोटिफिकेशन सबसे कर लें आपको मिलें फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में जब त इंपोर्टेंट आइट